ना करेंगे। जो लोग अपनी बहू से इतना प्यार करते हैं वो मना क्यों करेंगे?
तू सही कह रही है बहू। बेटा तूने करी कभी अपने सास ससुर से बात? नहीं करी ना? अगर तू बात करती तो आज ये दिक्कत ही नहीं आती।
भाभी आप सही कह रहे हो, मुझे अपने सास ससुर से बात करनी चाहिए थी खाने के लिए। वैसे मुझे कोई रोकता तो नहीं है, पर दीदी एनिवर्सरी तो मेरी भी आती है, जन्मदिन मेरा भी आता है। मुझे तो ना कोई ऐसी चैन देता है, ना ही कोई ड्रेस दिलाता है। मम्मी जी तो पहले ही पीछे पड़ जाती है मेरे कि तेरी एनिवर्सरी आ रही है, पता नहीं तुझे कितना दे देगा मेरा बेटा। बताओ मम्मी जी आप, मैं झूठ बोल रही हूँ तो? फिर भी मम्मी जी मैं कभी नहीं कहती कि मुझे किसी चीज़ की कमी है। कहा कभी दीदी आपको मेरे मायके से कभी शिकायत नहीं आती कि मेरी बेटी को आप ऐसे रखते हो। कभी नहीं कहती मेरी मम्मी ऐसे, क्योंकि मुझे पता है ये घर मेरा है और मुझे यहीं पर रहना है। मम्मी जी आज तो आप हो जो छोटी छोटी बातों पे दीदी को बुला लेते हो। पंद्रह बीस दिन महीने ये रह के चली जाती है, कल को इनकी कौन सुनेगा? आप क्या अमर ही रहने वाली हो जो ये हमेशा आएगी और आप इनको रख लोगी? कोई अमर नहीं रहता मम्मी जी, ससुराल ही होता है बेटी का घर और वही इनका भविष्य है। दीदी समय रहते समझ जाओ आप। दीदी आप मुझे बताओ, आपको कोई तकलीफ है, कोई गलत व्यवहार, कोई तानेबाजी करता है आपसे? आप मुझे बताओ, मैं आपकी भाभी हूँ, मैं आपके भैया से बात करूंगी। मम्मी जी हम सब बात करेंगे उनसे कि भाई आप ऐसा क्यों करते हो। मम्मी जी मेरा तो आपको बस इतना ही कहना है, आप दीदी को ससुराल में बसने दीजिए, वो ही उनका असली घर है।
बहू तो मेरी बहू नहीं होनी चाहिए थी।
हाँ मम्मी बिल्कुल सही बोल रहे हो आप, मुझे भी ऐसा ही लगता है। इनसे अच्छी भाभी लेकर आती है अपने भाई के लिए। कोई फर्क नहीं पड़ेगा इन लोगों को।
तू चुप हो पहले। बहू तो मेरी सास या दादी मौसी ताई होनी चाहिए थी। हाँ बहू, अगर तू मेरी दादी ताई या सास होती ना जो मुझे शिक्षा देती, फिर मैं अपनी बेटी को यही शिक्षा देती।
हाँ तो दीदी टिफिन पैक कर दूं या फिर यहीं खाना तो टेबल पे लगा दूं? मम्मी मैं तो यहाँ रहने आई थी, पर मुझे क्या पता था कि मेरे यहाँ पे इतना अच्छा स्वागत होगा। खाना तो मेरे ससुराल में भी है, वहाँ पे ही खा लूंगी मैं। मुझे यहाँ से खाना ले जाने की कोई जरूरत नहीं है।
आ गई बेटा तुझे समझ में, सारा दिन फोन पे हमारा खून जलाती है तू।
मम्मी आप लोगों से तो अच्छे मेरे सास ससुर है जो पूरे दिन मेरे पीछे पीछे घूमते हैं, ये खा ले वो खा ले, इतना प्यार करते हैं मुझे। बस दीदी बस, इतनी देर से मैं आपको बस यही बात समझाने की कोशिश कर रही थी कि ससुराल में कोई कमी नहीं है आपके।
अब बेटा तू ही कह रही है कि तेरे ससुराल वाले अच्छे हैं, तेरी तो कोई बात ही नहीं है। अभी तेरा पक्ष ले लेती तो हमें ही महंगा पड़ जाता। अच्छा मैंने कभी तेरे ससुर से बात नहीं की, तेरी सास तो एकदम सीधी है, वो बेचारी कभी कुछ कहती नहीं है। मैं बेटा एक बात कहूंगी तुझे जो मैं कभी कहना नहीं चाहती थी, पर आज कहूंगी, तू अपनी भाभी जैसा बन।
इधर उसकी कोई मन मर्जी नहीं होती, कोई शिकायत नहीं है, फिर भी रह रही है यहाँ। एनिवर्सरी में, बर्थडे में बहू को हमने आज दिन तक कुछ नहीं दिया, तुझे तो इतना कुछ देते हैं, फिर भी तू शिकायत करती रहती है। सही कहते हैं लोग, जिसको जितना मिलता है वो उतना ही नाटक करता है।
भाभी मैंने तो ये कभी सोचा ही नहीं कि जन्मदिन और एनिवर्सरी तो आपकी भी आती है। मैंने और मम्मी पापा ने तो आप लोगों को कभी कोई गिफ्ट दिया ही नहीं।
बहू तू भी अपनी पसंद का बना लिया कर, आज के बाद मैं कोई चिक चिक नहीं करूंगी।
सॉरी भाभी, मैंने आपको गलत समझा। अब से मैं आप जैसी अच्छी बहू बन के दिखाऊंगी और वो बहू बन के दिखाऊंगी जो मायके में आके अपने ससुराल वालों की इज्जत ना उछाले। क्यों मम्मी?
हाँ बेटा, ऐसा ही बनना है।
भाभी मम्मी, आप लोगों ने जो बनाया है ना वो खाना तैयार कर दो, वो खा के ही जाऊंगी मैं। एक अच्छी बेटी तो हूँ ही, आपने कितने प्यार से खाना बनाया है, खा के ही जाऊंगी। आप लोगों का अपमान थोड़ी ना करूंगी। नमस्कार दोस्तों, एक माँ की शिक्षा होती है जो बेटी की ससुराल में पूरी तरह काम आती है। आप लोगों को वीडियो कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताना। अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना।